साई की बात। बच्चे, तेरा भविष्य उज्जवल है मेरे बच्चे, क्यों चिंता करता है तू? तेरा भविष्य तेरे साई ने उज्जवल कर रखा है। बस तुम आगे बढ़ते चलो, मेहनत करते चलो। तुम्हें आगे चलकर ताकत भी दूँगा, शक्ति भी दूँगा और तुम्हें बहुत सारी हिम्मत भी दूँगा। चिंता मत करना, तुम गिरोगे तो उठाऊँगा, हारने नहीं दूँगा, थकने नहीं दूँगा। विश्वास रखना अपने साई पर। और सुनो, अगर कोई अनजान इंसान तुमसे तुम्हारा परिचय पूछे ना तो उसे बताना मत। जो अनजान लोग होते हैं ना, जो रास्ते में तुम्हें मिल जाते हैं, उनसे थोड़ा दूर ही रहा करो, बचकर रहा करो मेरे बच्चे, सावधान रहा करो, क्योंकि ऐसे लोग ही ना तुम्हारा नुकसान कर जाते हैं। तो ऐसे लोगों से बचकर रहना और ना ही उन्हें अपना परिचय बताना, ना उनसे कोई संबंध रखना मेरे बच्चे, दूर रहना। और एक बात तुम्हारे समझ में आ गई ना कि अपना घर अपना ही होता है, समझ में आ गया ना? पहले तुम बहुत ये सोचते थे कि तुम बहुत कुछ कर लोगे, लेकिन देख लिया ना कि अपना घर अपना ही होता है। दूसरे के घर में तुम जा सकते हो दो तीन दिन के लिए, चार दिन के लिए, वहाँ मेहमान बनकर, लेकिन तुम हमेशा हमेशा के लिए अगर वहाँ पर जाओगे ना तो वो इज्जत नहीं होगी मेरे बच्चे जो होनी चाहिए। जो अतिथि की इज्जत होती है ना, वो सिर्फ चार या पाँच दिन की होती है मेरे बच्चे, हमेशा हमेशा की नहीं होती। और इस बात को ही मैं तुम्हें समझाना चाहता था और ये बात तुम्हारे बहुत देर में समझ में आई है, लेकिन आ गई, चलो अच्छी बात है। आगे से वो गलतियाँ मत करना, जो चीज़ है उसे सुलझा लो। और सुनो मेरे बच्चे, तुम्हें हलवा खाने का बहुत मन है ना, तो बना लो हलवा और मुझे भी खिला दो मेरे बच्चे। और सुनो, जो तुमने मछलियाँ पाली हुई है ना, उस मछलियों का पानी जो है ना वो गंदा हो गया है मेरे बच्चे, हो सके तो उसे बदल लो मेरे बच्चे। मैं जानता हूँ कि तुम बहुत व्यस्त रहते हो, लेकिन मछली भी जीव है ना मेरे बच्चे। जैसे तुम्हें साफ सुथरा रहना पसंद है, वैसे मछलियाँ भी साफ सुथरा रहती हैं ना मेरे बच्चे, वो देखने में भी अच्छा नहीं लगता। तो साफ सफाई कर दो मेरे बच्चे, ज़रूर कर दो। और सुनो मेरे बच्चे, कुछ मेरी बच्चियाँ ऐसी हैं जो बहुत जल्द गर्भवती होने वाली हैं, बहुत जल्द उनके जीवन में एक नन्ना मुन्ना छोटा सा साई प्रवेश करने वाला है, बहुत छोटा सा, और आने वाला है। और हमेशा ना जब भी तुम गर्भवती हो जाओ ना, तो एक बात ध्यान रखना, जब भी तुम कुछ सुनती हो, जब भी तुम कुछ देखती हो, तो वो देखना, वो सुनना और वो कहना जो तुम्हारे बच्चों पर असर पड़े। क्योंकि अभी से ही ना, जब से तुम्हारे कोख में वो बच्चा आ जाएगा ना, तब से वो तुम्हारी सारी बातों को सुनेगा, तुम्हारे व्यवहार को वो हमेशा अपने ऊपर लेगा, और जो व्यवहार तुम दूसरों से करोगे वही उसके अंदर जाएँगे, वही संस्कार उसके अंदर होंगे। तो कोशिश करना कि 24 घंटे मेरा नाम तुम्हारी ज़ुबान पर हो, तुम्हारे मन में चले और मेरी साइंस का चरित्र पढ़ते रहना। फिर देखना तुम्हारा बच्चा कितना संस्कारी निकलता है और कितना बुद्धि का तेज होगा। तुम देखना मेरे बच्चे, क्योंकि वो मेरे ही आशीर्वाद से हो रहा है।
और मैं ये क्या देखता हूँ मेरे बच्चे, तुम्हारे सामने फल रखे रहते हैं, चीज़ें रखी रहती हैं, लेकिन तुम खाते नहीं। क्यों? तुम्हारा मन भर चुका है, मैं जानता हूँ। तुम्हें ना अब कोई भी चीज़ इतनी नहीं भाती, कुछ भी ना करने का मन नहीं करता। तो लेकिन ये सब नहीं चलेगा मेरे बच्चे, ये सब तुम्हारे स्वास्थ्य के लिए है। ये फल है ना, ये तुम्हारे स्वास्थ्य के लिए है मेरे बच्चे। इन फलों को ज़बरदस्ती ही सही खा लिया करो। क्यों करते हो ऐसा? मैं तुम्हारे लिए फल भेजता हूँ कि तुम खाओगे, लेकिन तुम खाते नहीं, दूसरों को दे देते हो लेकिन खुद नहीं खाते। तो ऐसा मत करो मेरे बच्चे, खुद से भी खा लिया करो। या तो तुम आलस कर जाते हो या तुम्हारा मन नहीं करता। ये चीज़ें छोड़ दो मेरे बच्चे, ना ही आलस किया करो और ना ही जो तुमने अपने मन को मार कर रखा हुआ है ना, उसे दोबारा से ज़िंदा करो मेरे बच्चे। ज़रूरत है। और लोगों को देखो ना, कितने खूबसूरत तरीके से रहते हैं, अच्छे से खाना खाते हैं, पहनते हैं, वो भी तुम किया करो ना। ऐसे क्यों रहते हो? तुम्हारा पूरा दिन तो ऐसे जाता है जैसे कि तुम अपनी बाल कंघी भी नहीं करते हो। क्यों? सुबह उठते हो, बस मेरा नाम जाप करते हो, बस अपने घर का काम करते हो और बस यही ज़िंदगी तुमने बना रखी है। क्यों? ऐसा मत करो अपने साथ। अपने साथ तुम अनर्थ कर रहे हो, ये बहुत गलत है मेरे बच्चे। तुम जानते हो ये जो ज़िंदगी तुम्हें मिली है ना, ये बहुत अनमोल है। इसकी कीमत को तुम समझते नहीं हो मेरे बच्चे। ये बहुत अनमोल चीज़ है जो हर किसी को नहीं मिलती। ये इंसान का जन्म हर किसी को नहीं मिलता। और जो ये एक एक पल तुम्हारे ज़िंदगी से जा रहा है ना, ये रेत की तरह फिसल रहा है मेरे बच्चे। इस बात को समझो। और जब तुम और आगे ज़िंदगी में बढ़ोगे ना, तब तुम्हें उस स्थिति में जाकर समझ में आएगा कि तुमने पहले ये क्यों नहीं किया, फिर तुम पछताओगे। तो इसलिए तुम्हें समझा रहा हूँ कि ऐसी हरकतें मत करो। और सुनो, तुम्हें तैरना बहुत पसंद है ना, तो ठीक है, तुम्हें कहीं भेजूंगा जहाँ पर तुम बहुत अच्छे से जाओगे और तैरना सीखोगे, तैरोगे, और वहाँ पर ना तुम्हें बहुत आनंद भी आएगा, बहुत मज़ा आएगा। और सुनो, जहाँ तुम रहते हो ना, उसी के आसपास कोई मंदिर है मेरे बच्चे, एक ऐसा मंदिर जो तुम्हें रोज़ बुलाता है, लेकिन तुम जाते नहीं हो मेरे बच्चे। मैं ही तुम्हें किसी ना किसी रूप में वहाँ पर बुलाता हूँ। तुम कई बारी उस मंदिर के सामने से निकलते हो लेकिन वहाँ नहीं आते हो। क्यों? वहाँ पर आना शुरू करो मेरे बच्चे, आया करो, तुम्हें मेरा बहुत सारा आशीर्वाद मिलेगा। अब से आना शुरू कर देना, मना मत करना। और जब बाहर से निकलते हो ना, जब भी, जिस वक्त भी, चाहे पाँच मिनट ही सही, अंदर आकर ना हाथ जोड़कर चले जाया करो। इससे तुम्हें मेरी बहुत कृपा मिलेगी मेरे बच्चे। और सुनो, तुम्हें मेहंदी लगाने का बहुत शौक है ना, तो ज़रूरी नहीं कि किसी त्योहार का ही तुम्हें इंतज़ार करना पड़े। जब भी तुम्हें मन करे ना, मेहंदी लगाने का तो लगा लिया करो, अपने भी लगाया करो और अपने साईं के भी लगा दिया करो मेरे बच्चे, मुझे भी बहुत अच्छी लगती है। और जैसे तुम नृत्य करते हो ना, वैसे मैं भी करता हूँ, तुम्हारा साईं भी करता है। कभी कभी तुम्हारे घर में पायल की या घुंघरू की आवाज़ आई है ना तो बस मैं ही नृत्य कर रहा था और तुम्हें एहसास करवाया था कि तुम्हारा साईं तुम्हारे घर पर है। और सुनो, कुछ मेरे बच्चे ऐसे हैं जो मेरे साथ रक्षाबंधन मनाना चाहते थे, लेकिन किसी कारणवश वो नहीं आ पाए थे, मुझे राखी नहीं बाँध पाए थे और उन्हें बहुत अफसोस हुआ, बहुत उदास थे वो। तो सुनो मेरे बच्चे, उदास क्यों होते हो? तुम जब मेरी कलाई पे राखी बांधोगे ना, तभी रक्षाबंधन है मेरे बच्चे, मेरे लिए। तुम जब चाहो ना, तब बांधना, कोई बात नहीं, उस वक्त मैं तुम्हारे पास नहीं था, लेकिन अब तो हूँ ना, अब बाँध दो। अब क्या देरी हुई है मेरे बच्चे, बाँध दो। और सुनो, मैं जानता हूँ मेरे बच्चे, तुम पर ना अपने पति की ज़िम्मेदारी है, तुम्हारे पूरे परिवार की ज़िम्मेदारी तुम पर है, क्योंकि तुम्हारे परिवार सब कुछ तुम पर निर्भर है, क्योंकि तुम्हारे पति के साथ जो शारीरिक जो चीज़ हुई है मेरे बच्चे, मैं जानता हूँ उनके साथ में जो हुआ है, वो अभी कोई भी काम करने में असमर्थ है, वो कोई भी काम नहीं कर सकते हैं। तो सारी ज़िम्मेदारी तुम पर आ गई है। तुम्हें अपने पूरे परिवार की ज़िम्मेदारी उठानी है, तुम्हें अपने पति की भी ज़िम्मेदारी उठानी है और बहुत सारे काम करने हैं। शाबाश मेरी बच्ची, शाबाश। तुमने ना बहुत ज़िम्मेदारी उठाई है और तुमने वो कर दिखाया जो कोई नहीं कर सकता। तुम तो मेरी बहादुर बच्ची हो, शेरनी बच्ची हो। अरे तुम हार भी नहीं सकती, तुम जीतोगी और जो तुम कर रही हो ना, ये बहुत बहुत शाबाशी का काम है मेरे बच्ची, बहुत शाबाशी का। इसका तुम्हें ना बहुत फल मिलेगा आगे चलकर, बहुत फल। जितनी तुम संघर्ष कर रही हो ना, जितना तुम मेहनत कर रही हो ना, इसका तुम्हें बहुत फल प्राप्त होगा, बहुत फल। और सुनो, जो तुम्हारा ये अधूरा सफ़र रह गया था ना, इसे मैं पूरा करूँगा, चिंता मत करना। और कुछ मेरे बच्चों ने अपने आप को ऐसा बना लिया जैसे कि वो कुछ है ही नहीं, अपने आप को बिल्कुल ख़त्म सा कर लिया है। अरे तुम भूल गए हो मेरे बच्चे, तुम पहले बादशाह थे, अब भी बादशाह हो, लेकिन बस कुछ चीज़ों को ना तुमने भूल गए हो, कुछ चीज़ों को तुमने नज़रअंदाज करना शुरू कर दिया है, वरना तुमसे बेहतर कोई नहीं मेरे बच्चे। तुम मेरे बहुत प्यारे बच्चे हो, तुम्हारे अंदर बहुत काबिलियत है, उसे पहचानो मेरे बच्चे। अपने आप को याद करो कि तुम पहले कैसे थे, बस वैसे ही बन जाओ और आगे बढ़ जाओ। मैं तुम्हारे साथ हूँ, खुश रहो। आज का साई संदेश समाप्त हुआ।